Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बेसन वाली गोभी की सब्जी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। बेसन वाली गोभी की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज का फूल गोभी लिया था, जिसे इस तरह से छोटे टुकड़े में कट किया हुआ है। बहुत ज़्यादा हम इसके बड़े टुकड़े नहीं रखेंगे। तो इस तरह से मैंने इसे काट के तैयार कर लिया हुआ है और हल्के गुनगुने पानी से इसे धो लिया है। अब एक कढ़ाई में हम दो चम्मच के जितना बेसन डालेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में हम बेसन को दो से तीन मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। हमें इसे ऐसे ही भूनना है जब तक कि इसकी जो खुशबू है अच्छी सी वो ना आने लगे। आप देख सकते हैं बेसन का कलर भी चेंज हो गया है और इस टाइम पे बेसन की बहुत अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। अब हम क्या करेंगे कि बेसन को एक प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए हमने बेसन को प्लेट में निकाल लिया हुआ है। वापस उसी कढ़ाई को मैंने क्लीन कर लिया हुआ है। तीन से चार बड़े चम्मच इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाएगा, एक चम्मच जीरा डालेंगे और दो चुटकी हींग डालेंगे। जीरा अच्छे से चटक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ अदरक। तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाली हुई है। इन तीनों चीज़ों को हम मीडियम आंच में हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। तो ये देखिए ये अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। आप चाहें तो प्याज को थोड़ा सा लच्छे में भी काट के डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर फाइनली चॉप करके डाला हुआ है। ये देखिए ऐसे हमें प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भूनना है। हमें इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है। जैसे ही हल्की गुलाबी हो जाएगी हम इसमें ऐड कर देंगे अपनी कटी हुई गोभी। ये देखिए गोभी को हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप प्याज को पहले ही बहुत ज़्यादा भून लेंगे तो ये जब गोभी के साथ भुनेगी तो ये जल जाएगी, इसलिए प्याज को बस हल्का भूनना है। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिला देंगे। थोड़ा सा इस सब्जी में तेल ज़्यादा डालिएगा ताकि गोभी अच्छे से भुन सके। अब हम इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी वगैरह कुछ भी बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये देखिए ऐसे मिक्स करते हुए मैंने दो से तीन मिनट तक ऐसे ही पहले खुले में पकाया हुआ है। अब हम ढक्कन लगा करके इसे एकदम धीमी आंच में चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे। ध्यान रखिए बीच बीच में इसे अलटते पलटते रहिए जब तक ये पक रही है। ये जो बेसन है इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला हुआ है, ये कलर के लिए है। और एक चम्मच हमने इसमें डाला हुआ है चाट मसाला पाउडर। इससे इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप चाट मसाला पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो एक छोटी चम्मच इसमें आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। सभी मसालों को बेसन के साथ इस तरह से अच्छे से मिला लीजिए। आप चाहें तो इस मसाले को तैयार करके भी रख सकते हैं और जब भी आपको सब्जी बनानी हो इस्तेमाल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं गोभी भी हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। इसके ऊपर अच्छे से गोल्डन स्पॉट आ गए हैं।
और ये अच्छे से कुक भी हो गई है, यानी कि गोभी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब ये जो हमने बेसन और मसालों का मिश्रण तैयार किया हुआ है वो हम इस तरह से इसमें डाल देंगे। तो ऐसे एक एक चम्मच डालते जाइए और हल्के हाथों से मिक्स करते जाइए। बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करें ताकि जो ये मसाले हैं वो गोभी में अच्छे से चिपक भी जाएं और हमारी गोभी टूटे भी नहीं। तो इस तरह से ये जो मसाले हैं गोभी के ऊपर चिपक जाते हैं और बहुत ही अच्छी सी टेस्टी सब्जी बनती है। तो ये देखिए पूरा का पूरा मसाला हमने इसमें डाल दिया हुआ है और जितना भी मसाला है गोभी ने अच्छे से इस तरह से गोभी के ऊपर अच्छे से कोट हो गया है। ये देखिए ऐसे मिक्स कर दीजिए और हल्के हाथों से मिक्स कीजिए। अब हम क्या करेंगे कि ढक्कन लगा करके एकदम धीमी आंच में इसे दो मिनट तक कुक कर लेंगे। बस ये एक दो मिनट तक कुक करना है ताकि सारे फ्लेवर गोभी के अंदर अच्छे से आ जाएं। दो मिनट बाद हम ढक्कन हटाकर चेक करेंगे और इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच गरम मसाला, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और बहुत ही टेस्टी हमारी बेसन वाली गोभी की सब्जी बनके तैयार है। आप इसे एक बार बना लिया तो बार-बार बनाने का मन करेगा। अगर आप इस गर्मा-गर्म gobhi ki sabji को रोटी, पूरी, पराठे के साथ खाते हैं आपको बहुत पसंद आएगी। चाहें तो आप इसे टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।